हेलो फ्रेंस वेल्कम बैक टू माई चानल कैसे हैं आप सब उमीद करती हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी यह कनेर का जो पौधा है इसकी सीड हम किस तरह से कलेक्ट करें और किस तरह से इसके सीड बनते हैं और कैसे हम इसको करेंगी और कशनी होता है इसके बारे में पूरी डिटेल में आपके साथ सब्सक्राइब कर चुकी हूं के यह कितना हाठी प्लांट है इस प्लांट को हम इसका को हम झाभाण आता है औरgrass बहुत कंप Los keo मैं अगर कहूं तो ये कह सकती हूँ कि बगएर किसी केर, बगएर किसी मैनत और इस प्लांट को बहुत असानी से ग्रो कर सकते हैं तो जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे प्लांट में कहीं पे भी फ्लावर्ड नहीं हैं लेकिन धेर सारे birds बन रहे हैं और in future इसमें बहुत ही अच्छी flowering होने वाली है तो आज मैं आपको दिखाऊंगी कि इसके seed हम किस तरह से collect करें तो मेरे इस plant में मैंने first time seed देखे हैं और जैसे कि मुझे पता था किसका seed ऐसा होता है लेकिन अभी तक मेरे इस plant में seed नहीं बने थे क्योंकि seed नहीं बनने का कारण यह है कि जैसे ही मेरे इस plant में flowering होती थी और वो सूख जाता था तो मैं क्या करती थी उसे हटा देती थी तो जब plant में flower ही नहीं छोड़ूँगी मैं तो उसमें seed कैसे बनेंगे तो इसलिए अभी तक मेरे इस plant में seed नहीं बने और अभी first time मेरे इस plant में seed बने वो भी coincidentally कहीं flower रह गया होगा इसलिए तो मैं आज आपके साथ वही शेयर करने वाली हूँ कि किस तरह से इसके seeds दिखते हैं कैसे लगते हैं और कैसे इसके seed बनते हैं तो आप देख पारे होंगे एक ये stem काफी दूर चला गया था मेरे तो इसी चलते इसमें जो flower रह गये थे उसी के इसमें seed बन गये और देखिए अब देख पारे होंगे तो friends देखिए कुछ इस तरह से इसमें seed बनते हैं ऐसी इसमें फलियां बनती है जो flower हम छोड़ देते हैं वही dry होके फिर उसमें flower seed बनने लगते हैं और पहले इसका form यह ही रहता है और बाद में देखिए कुछ इस तरह से इसके सारे seed बाहर आ गये हैं अब अगर मैं इसे collect ना करूं तो यह यहां वहां उर जाएंगे और काफी light weight होते हैं यह और बिल्कुल रूई की तरह देखने में होते हैं जैसे मैं कहूं जैसे अडेनियम के जो seed होते हैं बिल्कुल उसी तरह दिखते हैं इसके seed तो काफी हलके होते हैं और मैंने भी first time यह seed मैं देख रही हूं इस तरह की फलियां जो होती थी मैं तो इन सब को हटा देती थी तो यह मेरे plant में पहली बार seed बना है तो मैं इन सब को collect करूंगी और फिर से मैं इनी seed से इस plant को grow करूं कटिंग से बहुत ही असानी से grow हो जाता है इसलिए कभी मैंने seed को collect किया ही नहीं और seed collect करने की मुझे ज़रत भी नहीं पड़ी क्यूंकि easy to grow plant है by cutting तो मैंने इस plant को cutting से ही grow किया था तो अब मैं जैसे की यह seed collect कर चुकी हूं तो अब मैं आगे आपके साथ share करूंगे किसी व plant grow करें तो काफी खुबसूरत seed दिख रहे हैं जितने इसके flowers सुंदर हैं वैसे ही इसके seed काफी सुंदर दिख रहे हैं खुबसूरत दिख रहे हैं तो अब मैं इसे करूंगी collect और next किसी वीडियो में मैं आपके साथ जरू share करूंगी कि इसकी seedling हम कैसे करें और कैसे इसको grow करें क्यूंकि यह summer plant है और इस plant को या तो cutting से लगाई या सीट से लगाई और दोनों का ही सही time यही होता है और इसी time इसे लगाया भी जाता है मैं तो मैंने जो यह plant त्यार किया है मैं आपको जो दिखा रहे हूं यह मेरे cutting से ही लगाया हुआ है अब मैं आपके साथ आगे शेयर करूंगे सिट से लगाना तो ये कि खुब्सूरत से शीड़ अब मैं इसे किसी चीज में रख दूंगी और कुछी समय में मैं इसको ग्रो करूंगी और आपके साथ मैं इसका वीडियो भी जरूर शेयर करूंगी तो यही थी आज की जानकारी इस कनेर के पौदे की सीट के बारे में तो उमीद करती हूं आपको पसंद आई होगी और पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक करिए और शेयर करिए और अगर आप मे को ब Burns्ल में आपके सानका हाई जूमी और शेयर करिंश कर लिए कर दो खोगने के जए तो बदेगा खराय और आपको और ग्र्सकारी एकर में झाए Beim।